Hello students, welcome to the Expert Classes by Piyush Rai. Today we will study about the equation of motion and how we can derive their formulas. तो सबसे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए चलिए हम लोग पढ़ते हैं Equation of Motion. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे फर्स्ट Equation of Motion. तो फर्स्ट Equation of Motion है v is equal to u plus a t। अब यहाँ पर हम लोग ये जानेंगे v क्या है, u क्या है, a क्या है और t क्या है। और ये जो फार्मूला आया है यानी हमारा जो फर्स्ट Equation of Motion आया है यह कैसे डिराइव होकर के आया है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे v के बारे में। तो v जो है final velocity, u initial velocity, a acceleration and t time. थोड़ा सा ये जानकारी ले लेते हैं हम लोग कि ये फाइनल वेलोसिटी और इनिशियल वेलोसिटी क्या होती है। जैसे कि मान लेते हैं the speed of a car change from 20 kilometre per hour to 25 kilometre per hour. यहां पर पहले स्पीड आई जो रनिंग स्पीड है या स्टार्टिंग स्पीड मान सकते हैं 20 किलोमीटर पर आवर। तो इनिशियल वेलोसिटी थी 20 kilometre per hour. 20 kilometre per hour से उसकी स्पीड हुई 25 किलोमीटर पर आवर, तो उसी को कहते हैं वो फाइनल वेलोसिटी होती है उसकी। ठीक है, तो अब हम लोग जानकारी लेंगे कि किस तरीके से हम लोग ये फार्मूला डिराइव करके निकाले हैं या हमें ये कहाँ से मिला है। तो इसके लिए हमें याद रखना होगा एक्सेलरेशन का फार्मूला, यानी ये हमें मिलेगा एक्सेलरेशन से। तो acceleration a is equal to, हम सभी लोग जानते हैं एक्सेलरेशन की जो फार्मूले होते हैं v minus u by t।
V minus U by T, यानी change in velocity by time. यहां पे अब हम लोग क्या करेंगे, t divide में है, जब दूसरी साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई, यानी at is equal to v minus u हो जाएगा। हमें फाइंड क्या करना है, ये equation v is equal to u plus a t. तो जब हम यहाँ से u को दूसरी साइड ट्रांसफर करेंगे तो u हमारा यहाँ पे माइनस में है और जब दूसरी साइड जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, यानी हम लिख सकते हैं v is equal to u plus a t. ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन मिल गया। ये है हमारा फर्स्ट Equation of Motion. ठीक है, हम लोग अब पढ़ते हैं सेकेंड Equation of Motion. तो सेकेंड Equation of Motion होता है s is equal to U T plus half A T square. S is equal to U T plus half A T square. तो फर्स्ट Equation of Motion में हम लोगों ने जानकारी ले ली है, u is equal to हमारा क्या है, इनिशियल वेलोसिटी, t time है एंड a acceleration है। हमें अभी तक जानकारी नहीं है कि s क्या है, s is a displacement, ठीक है। और हम ये फार्मूला कहाँ से लाएंगे, यानी ये Derivation कहाँ से लाएंगे, तो हमें इसके लिए वेलोसिटी का याद रखना पड़ेगा फार्मूला, यानी मीन्स that ये हमें डिराइव्ड होकर के मिलेगा वेलोसिटी से। तो हम जानते हैं वेलोसिटी का फार्मूला। वेलोसिटी का फार्मूला क्या होता है, displacement upon, displacement upon time, displacement upon time, या इसको लिख सकते हैं s अपान टी। ये हो गया हमारा s अपान टी। अब वेलोसिटी की बात आई तो वेलोसिटी के लिए हम लोग u को लें या v को लें, तो यहाँ पे है कंफ्यूजन। तो इसलिए हम क्या करते हैं कि एवरेज वेलोसिटी लेकर चलते हैं। एवरेज वेलोसिटी का फार्मूला क्या होता है, u plus v by two, u plus v by two. अब एक चीज ये देखना है, इसमें हमें s चाहिए जो कि इसमें है, u चाहिए, u है, t चाहिए, t भी इसमें है, a चाहिए तो a इसमें नहीं है। अब बात आती है कि a मिलेगा कहाँ से, अब किस तरीके से हम लोग इसमें a को लाएंगे। तो अभी अभी आपने पढ़ा First equation of motion. First equation of motion में आप लोगों ने क्या पढ़ा, v is equal to u plus A T. तो अब v की वैल्यू हमारे पास क्या है, u plus ए टी, जो कि हमें मिला कहाँ से, फर्स्ट Equation of Motion से। तो हमें बहुत कुछ नहीं करना है, यहाँ हमें v को रिप्लेस कर देना है। क्यों? क्योंकि हमें इस इक्वेशन में v की कोई ज़रूरत ही नहीं है और हमें इस इक्वेशन में ज़रूरत है a की, जो कि v की वैल्यू में a की वैल्यू आ जा रही है। इस वजह से हम क्या करेंगे, चेंज कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे v को इस v के वैल्यू से, यानी जहां पर ये v है बस वहीं पर हम लोग क्या करेंगे, u प्लस ए टी लिख देंगे। ठीक है, बहुत कुछ नहीं करना है हम लोगों को, यानी ये हो जाएगा u plus u plus A T by two is equal to S by T. अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, पहले हम ब्रैकेट ब्रेक करके इसको सॉल्व कर लेते हैं, उसके बाद फिर आगे चलते हैं। तो जब ब्रैकेट ब्रेक करेंगे तो ये हो जाएगा u plus u plus A T by two is equal to S upon T. अब यहाँ पे u और u एक साथ ऐड हो जाएंगे तो हमें मिल रहा है यहाँ पे टू you. तो अब हम अगर लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं two u upon two plus A T upon two, अगर हम इनको अलग अलग करके लिखें तो is equal to S by T. अब यहाँ पे टू से टू कैंसिल आउट हो गया। अब हम क्या करते हैं, t का मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जब t का मल्टीप्लाई करेंगे इस साइड तो ये हो जाएगा t u plus A T upon two, या इसको one upon two A T भी लिख सकते हैं, इज इक्वल टू एस। अब हमें क्या मिल गया, s is equal to t u plus half A T. अब इतना मिल गया। अब हम लोग क्या करेंगे, t का मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब हम लोग t का मल्टीप्लाई करेंगे तो t का मल्टीप्लाई एक बार u के साथ होगा और t का मल्टीप्लाई एक बार at के साथ होगा। तो इसको क्या लिख सकते हैं हम लोग, s is equal to U T plus t का मल्टीप्लाई इसमें होगा तो वन अपान टू ऐसे ही रह जाएगा, यानी हाफ ए और t का स्क्वायर। तो हमें यहाँ पे क्या मिला, सेकेंड Equation of Motion. हमें यहाँ पे सेकेंड Equation of Motion मिल गया। अब हम लोग चलते हैं थर्ड Equation of Motion पर।
तो आइए पढ़ते हैं third equation of motion. Third equation of motion है v square is equal to U square plus two A S. अब एक चीज देखिए, ये फार्मूला हमें कहां से मिला? तो ये फार्मूला भी हमें वेलोसिटी से ही मिला है। तो velocity, velocity is equal to displacement upon time, जिसको हम लोग लिख सकते हैं एस बाई टी। और वेलोसिटी को और हम क्या लिख सकते हैं इसका, तो हम देखिए इसके पहले अभी आप लोगों को बता चुके थे, वेलोसिटी हम u माने या v माने, तो हम क्या किए, एवरेज वेलोसिटी ले लिए, यानी जितनी वेलोसिटी रहेगी सबकी एवरेज वेलोसिटी। तो एवरेज वेलोसिटी मतलब u plus v by two, u plus v by two is equal to s by t. अब यहाँ पे हम थोड़ा सा क्या करते हैं, सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, t is into u plus v is equal to two S. अब एक चीज़ ये देखिए, थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा, हमें इस फार्मूला में क्या चाहिए, v चाहिए जो कि हमारे पास v है, u चाहिए, u भी है, a चाहिए, a हमारे पास नहीं है, s हमारे पास है, लेकिन हमें यहाँ पे t नहीं चाहिए और t यहाँ पे है, तो हम क्या करेंगे, t की वैल्यू फाइंड करेंगे। तो t की वैल्यू कैसे फाइंड होगी, t की वैल्यू फाइंड होगी एक्सेलरेशन के फार्मूला से। तो बाय एक्सेलरेशन, या इसको इक्वेशन फर्स्ट मान सकते हैं, बाय एक्सेलरेशन फार्मूला। एक्सेलरेशन का फार्मूला होता है a is equal to v minus u by t. हम इसको लिख सकते हैं t is equal to, जब हम t को a के जगह पे भेज रहे हैं तो a क्या होगा, t की जगह पे जाएगा, कोई गलती नहीं होगी। तो v minus u by a लिख सकते हैं। तो हमें मिल गया t की वैल्यू। अब हम क्या करेंगे, यही t की वैल्यू उठा करके यहां पे रख देंगे। तो यहां पर ध्यान से देखिएगा, by putting value t is equal to v minus u by a in equation first. Equation first में अगर हम रखते हैं तो क्या हो जाएगा, ये v minus u by a और इसको हम लिख सकते हैं u plus v is equal to two S. तो हम करेंगे मल्टीप्लाई इसका इसमें, तो हमें क्या मिल रहा है v माइनस यू और v प्लस यू। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, u प्लस v चाहे v प्लस यू हम लोग दोनों लिख सकते हैं, upon a is equal to two S. अब थोड़ा सा हम यहाँ पे चलेंगे मैथमेटिक्स में चलते हैं, तो ये देखिए यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है एक ब्रैकेट में v माइनस यू और दूसरे ब्रैकेट में v प्लस यू। तो थोड़ा सा याद करिए, हम लोगों ने पढ़ा एक फार्मूला a प्लस बी और a माइनस बी वाला, यानी अगर एक ब्रैकेट में a प्लस बी है दूसरे ब्रैकेट में a माइनस बी है तो उसका फार्मूला क्या हो जाता था, a square minus B square. तो उसी तरीके से जैसे हम लोग क्या पढ़े थे, एक ब्रैकेट में अगर a प्लस बी है और दूसरे में a माइनस बी है तो इसका फार्मूला बन जाता था a square minus B square. तो इसी तरीके से हम मान लेते हैं ये हमारा a है और ये हमारा b है, तो यहाँ पे क्या फार्मूला बनेगा, v square minus U square by a is equal to two S. अब हम क्या करेंगे, a को दूसरी साइड भेजेंगे, a यहाँ पे डिवाइड में है तो दूसरी साइड जाएगा तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, यानी v square minus U square is equal to two A S. हमें क्या चाहिए, v की वैल्यू चाहिए ना, v square is equal to U square plus two A S. तो हम यहाँ से यू स्क्वायर को दूसरी साइड भेज देंगे और जब यू स्क्वायर को दूसरी साइड भेजेंगे तो यहाँ पे क्या है, माइनस में है तो दूसरी साइड जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं v square is equal to U square plus two A S. हमारा यहाँ पे मिल गया थर्ड Equation of Motion. ये हमें क्या मिला, थर्ड Equation of Motion मिल गया। तो आज हम लोगों ने पढ़ा Equation of Motion और उनके फार्मूले को कैसे डिराइव किया जाता है उनके बारे में, और बहुत आसानी से आप लोगों ने इसको डिराइव भी कर लिया हम लोगों ने। आप लोगों को इस मोशन चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ यही तीन फार्मूला बढ़िया से याद रहना चाहिए, और अगर ये तीन फार्मूला याद है आप लोगों को, यानी यानी Equation of Motion के ये तीनों फार्मूला अगर आप लोगों को याद है, कौन कौन सा, फर्स्ट Equation of Motion में हम लोगों ने पढ़ा v is equal to U plus A T, second equation में पढ़ा s is equal to U T plus half A T square, third equation में हम लोगों ने पढ़ा v square is equal to U square plus two A S. तो आप लोग बड़े से बड़े न्यूमेरिकल को भी सॉल्व कर सकते हैं अगर वो न्यूमेरिकल मोशन चैप्टर से रिलेट कर रहा है तो, और वो भी बहुत ही आसानी से।
तो अब अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियो, इस चैनल की वीडियो आप तक लगातार पहुंचती रहे और इस तरीके की नॉलेज आपको मिलती रहे। Thank you.